Time and Work का क्वेश्चन देखेंगे जो आपके व्यापम और पीएससी में ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, चाहे आप हॉस्टल वार्डन की तैयारी करें चाहे महिला पर्यवेक्षक की। स्टार्ट करते हैं Time and Work. ऐसा शॉर्ट ट्रिक मैं बताऊंगा जिससे आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न, Time and Work, समय और कार्य से पूछे गए प्रश्न। पहला क्वेश्चन, एक किसी कार्य को 10 दिन में कर सकता है। मान लीजिएगा एक कोई कार्य है जो 10 दिन में करता है, उसी प्रकार बी उसी कार्य को 20 दिन में कर सकता है। तो एक कार्य समाप्त होने से 5 दिन पहले चला जाता है, तो कार्य कितने दिन में पूरा करेगा? तो इसका ऑप्शन ए 10 दिन, ऑप्शन बी 20 दिन, ऑप्शन सी 30, ऑप्शन डी 40 दिन। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ए किसी कार्य को 10 दिन में करता है, चलिए ए किसी काम को कितने दिन में करता है? 10 दिन में करता है। बी उसी काम को कितने दिन में करता है? 20 दिन में करता है। तो दोनों को हम क्या लेंगे? एलसीएम निकालेंगे। जब दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास? 20। इसको चलिए भाग करते हैं, 10 दूना 20, अब 20 एक कम 20, ठीक है। इसको क्या करेंगे हम, इसको ऐड कर देंगे। तो दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपका? 3। लेकिन पूछा क्या गया है, एक कार्य समाप्त होने से 5 दिन पहले चला जाता है। ए का कार्य कितना है? ये समाप्त होने से पहले 5 दिन चला जाता है। तो क्या करेंगे, 5 दूना 10, यानी कितना हो जाएगा आपका 10। तो कितना दिन कार्य चला जाए, ये 5 दिन पहले चला गया है 10, और यहाँ पर देखिए जो पहले टोटल कितना था 20, 20 में 10 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 30। और ये जो संख्या है उनको 3 से हम भाग कर देंगे, 3 से अगर इसको काटेंगे तो आ जाएगा आपका 10। तो क्या पूछा गया है, तो कार्य कितने दिन में पूरा होगा? तो आपका कार्य 10 दिन में पूरा होगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन दिया गया है, इसका आंसर 10 दिन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसी प्रकार सेकंड सवाल देखेंगे। ए किसी काम को 10 दिन में करता है, बी उसी काम को 15 दिन में कर सकता है। तो दोनों मिलकर उस काम को 3 दिन में करके काम करते हैं और फिर बी उसी कार्य को छोड़कर चला जाता है। तो पूछा गया है पूरा कार्य कितने दिन में होगा? ऑप्शन ए 6 दिन, ऑप्शन बी 5 दिन, ऑप्शन सी 7 दिन, ऑप्शन डी 8 दिन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ए किसी काम को कितने दिन में करता है? 10 दिन में करता है। तो चलिए ए किसी काम को 10 दिन में करता है, बी उसी काम को मिलकर 15 दिन में करता है। तो चलिए बी उस काम को 15 दिन में करता है। दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो इसका आंसर 30 होगा। यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे, 10 तिया 30, इसे पर 15 दूना 30। अब क्या पूछा गया, फिर बी कार्य छोड़कर चला जाता है, 3 दिन काम करके चला जाता है। तो बी कितने दिन कर रहा है? 3 दिन काम करके चला जाएगा, तो कितना होगा? 3 दूना 6।
तो टोटल कार्य कितना था आपका, तीस दिन का कार्य था, लेकिन यहाँ पर छोड़कर चला गया छः दिन, तो कितना आ जाएगा आपके पास, चौबीस दिन। ठीक है, चौबीस दिन आ गया। तो पूछा क्या गया है, पूरा कार्य कितने दिन में होगा, तो पूरा कार्य कितना है आपका, तीन और दो पाँच, तो पूरा कार्य कितना हो जाएगा, पाँच इधर हो जाएगा। पूछा क्या गया, बी कार्य छोड़कर चला गया, बी कार्य आप छोड़कर चला गया तो कौन सा बचेगा, ए बचेगा। तो ए को क्या करेंगे, भाग कर देंगे किससे, तीन से। तो यहाँ पर तीन से भाग कर देंगे, तीन अट्ठा चौबीस, तो कितना आ जाएगा ये आपका आठ बार में, यानी कि आठ दिन। तो क्या कर रहा है, पूरा कार्य कितने दिनों में होगा, आठ दिन में होगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, डी। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तीसरा प्रश्न कहता है कि ए बी सी किसी कार्य को दस, बारह और पंद्रह दिन में करते हैं तो तीनों एक साथ मिलकर कार्य आरंभ करता है। क्या कहता है, ए बी सी किसी कार्य को दस, बारह और पंद्रह दिन में कर सकता है तो तीनों एक साथ मिलकर कार्य आरंभ करता है तो प्रारंभ में दो दिन बाद ए कार्य छोड़कर चला जाता है तो उसके दो दिन बाद बी कार्य छोड़कर चला जाता है, तो बताइए पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। ऑप्शन ए सात दिन, ऑप्शन बी आठ दिन, ऑप्शन सी नौ दिन, ऑप्शन डी दस दिन। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। ए का कार्य कितना है आपका दस, बी का कार्य है बारह, सी का कार्य है आपका पंद्रह। तो तीनों का क्या लेंगे हम, एलसीएम निकालेंगे। तो तीनों का एलसीएम आपका आ जाएगा साठ, दस छक्का साठ, बारह पंचे साठ, पंद्रह चौ साठ। इसका हम टोटल ऐड करेंगे, लेकिन पूछा क्या गया है, प्रारंभ में क्या कहता है, प्रारंभ में दो दिन बाद एक कार्य छोड़कर चला जाता है। अब प्रारंभ में दो दिन बाद क्या कर रहा है, एक कार्य छोड़कर चला जाता है, कितना आ जाएगा बारह। उसी प्रकार उसके दो दिन बाद, किसके दो दिन बाद, इसी के यानी कि ए के कार्य के दो दिन बाद बी कार्य छोड़कर चला जाता है। तो यहाँ पर कितना का गुना करेंगे, दो का नहीं करेंगे। पूछा क्या गया है, उसके दो दिन बाद, यानी कि पहले कितना दिन था, दो दिन, अब उसके दो दिन बाद जा रहा है तो कितना हो जाएगा, चार दिन। तो पाँच चौक कितना हो जाएगा आपका बीस। अब पूछा क्या गया है कि दोनों यानी कि ए छोड़कर कार्य चला गया, बी छोड़कर कार्य चला गया, अब बताओ कि पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। तो पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा, तो चलिए इसको देखते हैं।
तो बारह और एक मिनट ना, पाँच चौक बीस और छः दूनी बारह, बीस और कितना हो जाएगा आपका, दोनों को ऐड करेंगे तो बत्तीस। तो टोटल कार्य कितना था साठ, तो साठ में हम बत्तीस को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका दो और आठ, यानी कि अट्ठाईस दिन। तो पूछा क्या गया पूरा कार्य, तो ए कार्य छोड़कर चला गया, बी भी कार्य छोड़कर चला गया, कौन सा बचा तीसरा वाला कार्य, तो कितना आ जाएगा चार से, चार से इसको भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि सात दिन। तो पूछा गया पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा, सात दिन में। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि सात दिन में पूरा कार्य समाप्त हो जाएगा। एक बार में समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से ध्यान से समझिएगा। ए बी सी किसी कार्य को दस, बारह और पंद्रह दिन में करते हैं। मान लीजिएगा ए किसी कार्य को दस, बारह और पंद्रह दिन में करते हैं और तीनों एक साथ मिलकर आरंभ किया है, तो प्रारंभ में दो दिन बाद कार्य चढ़ के छोड़ के चला जाता है, ए कार्य छोड़कर चला गया, उसी प्रकार उसके दो दिन बाद बी भी कार्य छोड़कर चला गया। अब बताओ कि पूरा कार्य कितने दिन में हो गया। अब मान लीजिएगा इसका एक कार्य पूरा छोड़कर चला गया है, उसी प्रकार बी कार्य छोड़कर चला गया है, तो तीसरा कार्य पूछा गया यहाँ पर कि पूरा कार्य जब ए और बी दोनों कार्य छोड़कर चला गया तो तीसरा आपका बचेगा, तो वही से हम यहाँ पर इसको भाग किए हैं, डिवाइड किए हैं, तब इसका सात दिन निकल कर आएगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। उसी प्रकार चौथा प्रश्न है पुरुष और महिलाओं से संबंधित, जो आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाते हैं। तो पूछा गया है तीन आदमी या पांच महिला किसी एक काम को साठ दिन में कर सकते हैं, तो सात आदमी और ग्यारह महिला उसी काम को कितने दिन में करेंगे। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तीन आदमी और पांच महिला उस काम को कितने दिन में कर रहा है, साठ दिन में कर रहा है। तब सात आदमी और ग्यारह महिला, सात आदमी और ग्यारह महिला उस काम को कितने दिन में करेगा, यह सवाल एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका आंसर ए दस दिन, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी चौदह, ऑप्शन डी बीस दिन। अगर आपको इसका आंसर मालूम है तो कमेंट करके बताइएगा, हम इसको सॉल्व करते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो इनका आ जाएगा यहाँ से महिला, एक मिनट, ये पुरुष और पुरुष को अब चलिए हम सेम ले लेते हैं। तो सात पुरुष और ये तीन महिला प्लस ग्यारह महिला और पाँच महिला, इसको ऐड करके यहाँ पर कितना आ जाएगा साठ। इसको हम सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, जब सॉल्व करेंगे तो दोनों को हम एलसीएम लेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, तीन का एलसीएम कितना आ जाएगा पंद्रह। तो पंद्रह से इसको करेंगे तो तीन बंजे पंद्रह, पाँच और सात गुणा करेंगे तो पैंतीस प्लस वैसे पाँच से करेंगे पाँच तिया पंद्रह, तीन और ग्यारह तीन का करेंगे तो तैंतीस। ये इक्वल में साठ है कि अड़सठ है, चलिए देखते हैं साठ दिन।
ये साठ नहीं है ना, ये आपका अड़सठ दिन है, तो ये आपका अड़सठ दिन हो जाएगा, ये आपका अड़सठ होगा ना, क्वेश्चन में अड़सठ दिन होगा, है ना। तो चलिए देखते हैं सॉल्व करके। तो ये आपका कितना हो जाएगा, पाँच और तीन आपका आठ, तीन और तीन कितना हो जाएगा छः, अड़सठ बटे पंद्रह बराबर अड़सठ। तो ये अड़सठ और ये अड़सठ कैंसिल हो गया, तो इसका आंसर कितना आ गया, पंद्रह दिन। तो ये उसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, पंद्रह दिन में कर सकते हैं। तो इसका आंसर बी होगा, क्योंकि यहाँ पर जो साठ नहीं है, क्वेश्चन मिस्टेक है, यहाँ पर आपका अड़सठ होगा। तीन आदमी या पांच महिला एक काम को अड़सठ दिन में कर सकते हैं, तो सात आदमी और ग्यारह मिलकर उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। इसका पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगा।